तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि btech के बाद आप क्या-क्या कर सकते हैं। दोस्तों आप में से बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जो ट्वेल्थ पास करने के बाद आगे चल के btech course करना चाहते होंगे या फिर आप btech course को कर रहे होंगे। तो ऐसे में आप में से बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ये सवाल ज़रूर आता होगा कि btech के बाद हम कौन सा शॉर्ट टर्म जो कोर्स होते हैं उन्हें कर सकते हैं, कौन सा लॉन्ग टर्म का कोर्स होता है, कौन सा डिप्लोमा लेवल का कोर्स है जिसे कर सकते हैं, btech करने के बाद कौन कौन से हम जॉब कर सकते हैं, कितनी हमें सैलरी मिलती है, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों अगर आप भी btech course को करना चाहते हैं या फिर आप btech course को कर रहे हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगे, अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हो तो Subscribe कर ले, क्योंकि करियर से रिलेटेड यहाँ पे वीडियो आपको मिलती रहती है। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि btech course को करने के बाद कौन से लॉन्ग टर्म के कोर्स होते हैं जिन्हें आप कर सकते हैं और उन कोर्सों को करने के बाद आपको अच्छी खासी सैलरी मिलती है और अच्छे खासे करियर ऑप्शन आपके पास निकल के आते हैं अगर आपने उन कोर्सों को कर लिया है। दोस्तों पहला कोर्स उसमें आता है btech कर सकते हैं। btech course करने के बाद आप एमटेक कर सकते हैं या फिर आप एमई यानी कि मास्टर ऑफ इंजीनियरिंग कोर्स को कर सकते हैं। दोस्तों इसमें कई सारे कोर्स होते हैं जैसे कि आप MTech in mechanical engineering, MTech in civil engineering, MTech in chemical engineering, इसके साथ साथ आपका है MTech in automobile engineering, MTech in information technology, MTech in manufacturing engineering. ये सारे कोर्स होते हैं। अगर आप एमटेक करना चाहते हैं या फिर एमई करना चाहते हैं यानी कि मास्टर ऑफ इंजीनियरिंग कोर्स करना चाहते हैं तो आप ये कर सकते हैं btech course को करने के बाद। दूसरा जो कोर्स होता है आपका मास्टर ऑफ साइंस, इस कोर्स को कर सकते हैं। यह भी मास्टर लेवल का कोर्स होता है जिसे आप btech के बाद कर सकते हैं। इसमें पहला को जो होता है आपका होता है M S in civil engineering, M S in computer science engineering, M S in electronics and communication engineering, M S in software and communication engineering. ये सारे कोर्स होते हैं आपके एम एस यानी कि मास्टर ऑफ साइंस में। और तीसरे नंबर पे आता है आपका M B B S course कर सकते हैं, यानी कि btech करने के बाद M B B S course कर सकते हैं। एम बी बी एस यानी कि मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। दोस्तों इसमें भी कई सारे कोर्स होते हैं जैसे कि आप M B A in construction management, इसके साथ साथ M B A in information technology, M B A in quality management, M B A in marketing, इसके साथ साथ M B A in finance, इसके साथ साथ एम बी ए इन ऑपरेशन। ये सारे कोर्स होते हैं आपके एम बी ए में। अब बात करते हैं कि यदि आप btech course को कर लिया है तो कौन-कौन से आपके पी जी डी एम यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा लेवल के मैनेजमेंट के कोर्स होते हैं। आइए बात कर लेते हैं कुछ कोर्सों के बारे में। दोस्तों P G D M course अगर आप करना चाहते हैं तो आप इसमें बिजनेस डेवलपमेंट कोर्स होता है, इसके बाद इसमें होता है आपका international business management and leadership, इसके साथ साथ एंटरप्रेन्योरशिप, प्रोजेक्ट मैनेजर, स्ट्रेटजिक्स, इसके साथ आता है आपका marketing, HR development, finance accounting, इसके साथ साथ आपका आता है माइग्रेशन इकोनॉमिक्स, इसके साथ साथ ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर, ई कॉमर्स, इसके बाद एडवर्टाइजिंग एंड पब्लिक रिलेशन। ये सारे आपके पी जी डी एम के कोर्स होते हैं जिन्हें आप कर सकते हैं। अगर आपने btech course करने के बाद आप पी जी डी एम यानी कि post graduate diploma in मैनेजमेंट कोर्स को करना चाहते हैं। तो ये सारे आपके कोर्स होते हैं इसमें। अब बात करते हैं कि कौन से शॉर्ट टर्म के कोर्स हैं जिन्हें आप कर सकते हैं या btech course को करने के बाद। आइए बात कर लेते हैं। दोस्तों btech करने के बाद अगर आप शॉर्ट टर्म कोर्स करना चाहते हैं तो आप जावा लैंग्वेज होता है जो उसे कर सकते हैं, पाइथन लैंग्वेज होता है, सी लैंग्वेज होता है, सी डबल प्लस, इसके साथ साथ एस क्यू एल, इसके साथ साथ H T M L and other जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होता है वो आप सीख सकते हैं btech course करने के अलावा। शॉर्ट टर्म कोर्स लेने से ये फ़ायदा होता है आपको कि जॉब मिलने की अपॉर्चुनिटी आपकी ज़्यादा हो जाती है। किसी भी कंपनी में जॉब के लिए जब अप्लाई करेंगे तो आप रेज्यूमे में अपना जब आप कोई भी शॉर्ट टर्म कोर्स को वहाँ पर लगा के देंगे तो उसमें आपको ज़्यादा अपॉर्चुनिटी रहती है जॉब मिलने की। इसके साथ साथ जो आपका होना चाहिए सॉफ्टवेयर टेस्टिंग भी आप ले सकते हैं, डाटा विजुअल कोर्स कर सकते हैं, इसके साथ साथ मोबाइल ऐप्स डेवलपमेंट कोर्स कर सकते हैं, आपका D B A my S Q L, इसके साथ साथ आपका V L S I designing, ये सारे शॉर्ट टर्म कोर्स होते हैं जिन्हें आप कर सकते हैं, जिससे आपको जॉब अपॉर्चुनिटी मिलने की चांसेस जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब बात कर लेते हैं कि btech करने के बाद कौन से गैर तकनीकी या फिर जो भी प्रबंधन के कोर्स होते हैं जिन्हें आप कर सकते हैं। इन कोर्सों के करने के बाद भी ये एक तरह से आप बोल सकते हैं कि आपका स्किल्स हो गया जिस पे आप काम कर सकते हैं। जैसे कि हो गया आपका टैली कोर्स को सीख सकते हैं, आप डिजाइनिंग मार्केटिंग के बारे में सीख सकते हैं, इसके बाद आप बिजनेस एनालिटिकल्स कोर्स को कर सकते हैं, बिजनेस अकाउंटिंग एंड टैक्सेशन आपका टैक्सन कोर्स कर सकते हैं, फाइनेंस रिस्क मैनेजर यानी कि एफ आर एम कोर्स को कर सकते हैं, आप प्रोजेक्ट मैनेजर कोर्स मैनेजमेंट के कोर्स को कर सकते हैं। तो ये बेसिकली आपके स्किल्स के लेवल के कोर्स होते हैं। अगर आप btech करने के बाद अगर आप किसी स्किल्स पे आप काम कर लेते हैं, जैसे कि टैली सीख लेते हैं या फिर डिजिटल मार्केटिंग सीख डिजिटल मार्केटिंग आप सीख लेती हैं, तो इससे आपको जॉब अपॉर्चुनिटी अच्छी मिलती है और आप जहाँ पे जॉब करेंगे वहाँ पे आपको सैलरी भी अच्छी खासी आपको दी जाती है। अब बात करते हैं कि btech course करने के बाद कौन से जॉब आप कर सकते हैं। तो कई सारे आप जॉब कर सकते हैं, जैसे कि आप सॉफ्टवेयर डेवलपर बन सकते हैं, डाटा आर्किटेक्ट बन सकते हैं, गेमिंग इंजीनियर बन सकते हैं, डाटाबेस प्रशासक बन सकते हैं, सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इंजीनियर बन सकते हैं, साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट बन सकते हैं, वेब डेवलपर बन सकते हैं, डाटा साइंटिस्ट बन सकते हैं, मल्टीमीडिया प्रोग्रामर बन सकते हैं, मशीन लर्निंग इंजीनियर बन सकते हैं, बिग डाटा इंजीनियर बन सकते हैं, साइबर सिक्योरिटी एडवाइज़र बन सकते हैं और कई सारे गवर्नमेंट Jobs होते हैं जिन्हें आप कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि btech course करने के बाद कौन से गवर्नमेंट जॉब आप कर सकते हैं तो आप कमेंट करके हमें बता दीजिए। हम आपको स्पेशली इस पर एक वीडियो आपको लिए ला देंगे कि btech करने के बाद कौन से गवर्नमेंट जॉब हैं जिसे आप कर सकती हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको बात कर लिया है कि कौन से शॉर्ट टर्म और कौन से होती हैं। अब बात करते हैं कि btech course करने के बाद आपको सैलरी कितनी मिलती है। दोस्तों आप में से बहुत सारे स्टूडेंट जानना चाहते होंगे कि अगर हम btech course को कर लेते हैं तो हमारी मिनिमम सैलरी कितनी रहने वाली है। दोस्तों अगर आप btech course कर लेते हैं तो आपकी सैलरी डिपेंड करती है कि कौन से ब्रांच से आपने कोर्स को किया है। अगर आप अच्छे ब्रांच से किए हैं और अच्छे कॉलेजेस से, आई I T जैसे कॉलेजेस से आपने अगर आपने btech course को किया है तो वहाँ पे आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, महीने की एक लाख, दो लाख या फिर उससे भी अधिक कमा सकते हैं। अगर आपने नॉर्मल कॉलेज से किया है तो फिर भी आप पच्चीस से पैंतीस हज़ार रुपये आप मंथली के कमा सकते हैं एक btech course को करने के बाद। दोस्तों I hope आप समझ गए होंगे कि btech course करने के बाद कितने सारे आपके पास अपॉर्चुनिटी होती है। जैसे कि कई सारे आप कोर्स को कर सकते हैं, कई सारे शॉर्ट टर्म कोर्स को कर सकते हैं, कई सारे ऐसे होते हैं जो स्किल्स होते हैं जिस पे आप काम करके अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं और सारी सैलरी कौन से Jobs होते हैं, कितनी सैलरी मिलती है, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको दे दी है। दोस्तों I hope ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसे ही जानकारी के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।